मूंग का पकोड़ा कैसा बनाते हैं तो हम लोग यह मूंग रात भर भीगो के रख दिया था तो यह फूल गया है अजिसमें अजिसा अधानीया सेट करके को मिर्ची है मिर्ची लासुन इह अधरक हो गया इसमें जन्या डाल देंगे और इसमें स्वादंसार नमक इसको हम लोग गराइन कर लेंगे तो इसको हम पीछ लेते हैं तो यह हम ग्राइन कर लिया है इस बावल में निकाल लेते हैं इसको इसके पकोड़े बहुत अच्छे लगते हैं तो यह हम लोग इस बर्तन में डाल दिया है हम इसको फेट लेते हैं तो अच्छा फेट जाता है इसके पकोड़े प्रिशन साथ मिर्ची आप स्वादन साथ डालिएगा इतना पीक आप खाते हैं और धनिया पता डालिए अच्छा रहता है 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 हुआ है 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 ज़िए आइस को हैं आ आ यह इस ओपर सब्सक्राइब काड़ा है अच्छा है अगया हम्ने कड़ाई रख दिया तो फ्राई करेंगे तो यह हम लोग कड़ाई रख दिये हैं गरम हो रही है तो हम लोग फ्राई करते हैं कड़ाई हो गई है कर दो हम लोगाई है अपड़रो बाजरब बाझा करता है झाल कि 대한 व क्पाल्सथ हम किसे झाल , बच्तों यहाँ टला हो भाल कि एवाई और र्रोप्मिट किणे का फम कर shells वैसे स्थाज यह मैं आजे। यह हो गही है तो दिकाल लेते हैं बटल में इंठषक मवेजे 1% बूब तो यह पकोड तो यह बन जाते आं पकोड तो अब्येस्टा अवर RAW ऐसी लगतए खाने में हैंधे लगता दूब आज मंदी रुट यह कोड़ Taylor' दू तो यह बहुत जल्दी कमध में तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजे और चैनल को सब्सक्राइब कीजे हम लोग आपको फिर से मिलेगे नेया वीडियो लेके तब तक लिए बाई